गुड मोरिंग स्ट्रेंट्स देखिए इस वडियो में हम एडवांस एबस्ट्रेक्ट एलजेब्रा जो मेंसी फिर्स्ट यर का फिर्स्ट मैथ है उसमें जो सेक्शन फिर्स्ट है उसमें एक टोपिक बनता है आपका ओटोमोर्फिजम और इसे रिलिटिड थियोरम्स भी है आप मेरे चैनल के साथ बने रहेंगे तो मैं दस दिन के अंदर आपको फस्ट सेक्शन जो है कंप्लीट करा दूँगा विजग एक्जाम्पल ठीक है और वो आपको समझ में आएंगे यह मेरी गारंटी है देखिए सबसे पहले हम ओटोमोर्फिजम करेंगे ठीक है ओटोमो पता होना चाहिए क्या होता है आपको आईसोमोर्फिजम पता होना चाहिए क्या होता है उसके बाद हम ओटोमोर्फिजम बिल्कुल इजी वेसे समझ में आ जाएगा ठीक है होमोमोर्फिजम देखिए क्या होता है इसमें आपके पास दो ग्रूप होते हैं एक जी होता है औ अगर हम बिल्कुल बेसिक से उठाइएं, तो हमने दो ग्रूप लिए हैं, तो एक questionarize होता है, ग्रूप क्या होता है और operations क्या होते हैं, first of all समझते हैं, ग्रूप क्या होते हैं, देखिए, ग्रूप होता है, ग्रूप का मतलब हिंडी में क्या होता है, समू होता है, is it right, ये चार numbers लेते हैं और इन चार numbers का एक group ले लेते हैं Is it right? और आप एक mind में बिल्कुल बात रखिएगा अगर बात आए group की तो वहाँ पे एक function होगा अगर function होगा तो mapping होगी ये बात आप तीन अपने mind में रख लीजेगा मैं दुबारा फिर बता देता हूँ कोई भी group होगा group होगा तो क्या होगा? वहाँ पे एक function given होगा और function आपको given होगा तो वहाँ पे एक mapping must be draw होगी अब देखिए एक function ले लेते हैं यहाँ पे क्या ले लेते हैं? f of x is equal to f of x is equal to eta raised to power x and x belongs to integer और integer भी कैसे लेने है? positive देखिए integer two types के होते हैं negative होते हैं, positive होती है और बीच में क्या होती है? 0 तो आप वहाँ पे only positive integer लेंगे और अगर मैं यहाँ पे कोई भी positive integer रखूँ इस function के उपर ये group define है अगर मैं यहाँ कोई भी positive integer रखूँ और मेरे को function की value मिल जाए यह function के अंदर से ही कोई एक value मिल जाए तो मेरा जो यह function है ना इस function के उपर यह group जो है define हो जाएगा देखिए मैं example देता हूँ अगर मैं x को one integer है और वो positive लेने हैं x को मैं one रख सकता हूँ x को मैं two रख सकता हूँ three रख सकता हूँ up to so on ऐसे ही चलता रहेगा is it right और function क्या है आपके पास e raise to power iota की power x है is it right अब देखिए x x belongs to integer integer क्या था one x को one proof कर देजिए यानि कि iota raise to power one is it right तो यहाँ पे iota raise to power two iota raise to power three and एक और ले ले लेते हैं element यहाँ पे iota raise to power four is it right अब देखिए यहाँ पे under जो operation होता है बात आती थी operation की मैं multiplication ले रहा हूँ यहाँ पे multiply करूँगा कैसी iota की one का मतलब होता है iota की power one times iota की two का मतलब होता है iota को multiply कर देजिए iota से iota की three का मतलब iota multiply by iota multiply by iota iota ki four iota को four times क्या कर देजिए आप multiply कर देजिए is it right अब देखिए iota की power one क्या होता है iota अब देखिए क्या group में है बिल्कुल है ठीक है first second iota की power two का और याद रखेगा my dear जो iota होता है under root minus one होता है iota की power two का means क्या होता है under root minus one iota की value रख दीजिए यहाँ पर दूसरी iota की value रखती जिए this one also equal to minus one is it right iota cube की value क्या होती है अब देखिए iota square की तो value क्या हो गई आपकी minus one into iota is it right this one minus iota देखिए ये group में present है आगे देखिए iota की four iota iota से multiply iota square this one minus one multiply किसे कर ये minus one से this one plus one ये भी group का element है कुछ भी value रख रहा हूँ positive integer में further further मेरे को group में value मिल रही है तो ये क्या होगा ये function इस group के उपर जो है define होगा अब देखिए मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ इसमें दो होते हैं यहाँ पे दो set ले लेता हूँ एक G ले लेता हूँ यहाँ पे और एक G dash ले लेता हूँ ठीक है G के element one, two, three, four is it right अब देखिए यह function यहाँ पे एक function apply हुआ है f of x क्या function है? वो function है oita raised to power x है देखिए यहाँ f है है ना तो यहाँ पे सारे function क्योंकि देखिए यहाँ पे one है two है three है and four is it right? one, two, three, four मैंने इसके उपर function apply कर दिया यानि कि f of one function apply हो गया ना f of two and f of three and f of four आप इस function की value क्या रख सकते हैं यहाँ पे क्या है? oita minus one minus oita and one is it right? और यहाँ पे इस function के through mapping हो गई है ठीक है? अब यहाँ पे बात आती है mapping सीख गए आप function भी आपको group भी पता लग गया अब function क्या होता है? my dear एक बात याद रखिएगा यहाँ पे जो element होते हैं न इनकी हर एक element की unique image यहाँ second group में होने चीए यहाँ से एक ही line जाने चीए यहाँ से दो line न आ जाए इस element की यहाँ भी image बने और इस ही element की यहाँ भी image बने तो function define नहीं होगा function define कब होगा? यहाँ पे जितने भी element है न इस element की एक image यहाँ होने चीए इसकी दो ना होँ इस element की यह और यह ना हो याणि कि मैं एक simple से सब्दम बता देता हूं यहाँ से एक line ही जाए बस इससे एक line ही जाए आगे इससे भी एक line ही जाए आगे इससे दो line ना जाए तो यह आपका function हो जाएगा याणि कि इस group के ओपर यह function define है अब ऐसे आप कुछ भी ले लिजिए function अलग होगा group आपको अलग given होगा वो यहाँ पर लिखेगा x integer से belong करता है या negative integer से belong करता है या real number से belong करता है वो तो आपकी condition पर depend करेगा और group आपका यहाँ से define हो जाएगा अब आप group समझ गए है कि group होता है ठीक है group क्या होता है group होता है तो एक function भी given होगा अगर function में जो condition given है वो values रखें further further group में value मिलती जाएं वही value group में present हो तो उसको क्या बोलते है group अब देखिए अब हम बात कर रहेते होमोमोर्फिजम की होमोमोर्फिजम होता क्या है होमोमोर्फिजम में दो ग्रूप होते है और उसमें binary operation जैसे इसमें multiply लगाया था ना उसमें कुन सो operation लगाना है आपने multiply लगा लीजिये और एक addition लगा लीजिये देखिए होमोमोर्फिजम समझे पहले तो आपके पास दो ग्रूप होंगे ग्रूप G और G- एक सिंपल सी बात है अगर दो ग्रूप होंगे तो उनके दो उप्रेशन भी होंगे हम O को तो ले लेते हैं O प्रेशन को एडिशन और O- को क्या ले लेते हैं मल्टिप्लिकेशन मैं लिख देता हूं O को तो मैं addition operation लेता हूँ और O dash को क्या ले लेता हूँ multiplication ठीक है अगर ये homomorphism होगा तो एक condition satisfy करेंगी क्या मैं दो element लेता हूँ A B देखे मैं example से बताऊंगा इधर तो आप just समझे लीजिए F of A देखे ये operation यानिकी addition है मैं यहाँ पर addition operation लगाऊंगा O किसके B के ओपर दो element लूँगा A B जो group से होंगे देखे वो बताऊंगा मैं आपको समझते रहे तो अगर मैं यहाँ पर F of A लिखूं और G dash का जो ये multiply का है यानिकी गुणा का है वो लगाऊं और F of B अगर ये equal आ जाएं देखे ये O है ये इस group का जो operation है ये वो है यानिकी plus और ये क्या है multiplication और बात आती है group है तो यहाँ पर क्या मिलेगा आपको एक function define होगा ठीक है मैं एक example लूँगा मैं उसकी help से आपको जो इसको clear करा दूँगा ठीक है अब देखे मैं एक example लेता हूँ ग्रूप है अगर ये condition satisfy कर जाए तो वो क्या हो जाएगा homomorphism हो जाएगा ये प्रतबात ठीक है अब ये condition है क्या ठीक है ग्रूप है तो एक function होगा चलिए function आपको given होगा मैं एक function ले लता हूँ f of x is equal to x f of x is equal to ले ले लेता हूँ is it right कोई doubt है यहाँ तर और x belongs to positive integer यहाँ पे लिख लेते हैं x belongs to positive integer वही x की value positive integer लेनी है 1, 2, 3, up to 7, कुछ भी ले लीजिए अगर ये condition satisfy हो जाए तो ये homomorphism हो जाएगा अब condition देखिए यहाँ पे function लेता हूँ देखिए यहाँ पे 2 ले लेते हैं देखिए एक तो ये g group है इसके ओपर operation o है ठीक है एक g dash है इसके operation o dash है o को मैंने positive बोल दिया है और o dash को मैंने multiplication वाला बोल दिया ठीक है और एक function आपको given होगा ये function होगा f of x ये कहा आपका 2 raised to power x and x belongs to natural number मैं दो ही element उठा लेता हूँ यहां से जैसे कि यहाँ पे a b लिया है a b मैं group से 2 element लेता हूँ एक one ले लेता हूँ एक two ले लेता हूँ ठीक है और अगर मैं इस operation पे apply करता हूँ एक बार x की जाएगा one रख दीजे two raised to power one हो जाएगा एक बार x की जाएगा two रख दीजे हाँ पे two raised to power two हो जाएगा यहां तक आया समझने अब यह condition verify करते हैं देखिए कैसे f of a a की जाएगा क्या है यह a है आपका यह b है a की जाएगा one है is it right यह o o operation को मैंने क्या कहा था o operation को plus कहा था तो plus b b क्या है आपका अब ध्यान से समझेगा b two है ठीक है is equal to f of a o क्या था opposite plus को operation था न and b b क्या है आपका two and equal to होना चाहिए f of a a क्या है one o dash o dash operation क्या था multiply का multiply f of b b क्या है आपका b क्या है two ठीक है यह equal आना चाहिए बिल्कुल होगा देखिए यहाँ पे f of one plus two क्या हो जाएगा three is equal to f of one देखिए जब आपने one put किया था two raise to power one क्या है था two ठीक है f of one की सिद्धी value रख देते है two multiply f of two two raise to power two means four is it right this one also equal to f of three is equal to four two जा eight is it right अब देखिए f of three आपके पास f of x is equal to two raise to power x था यहाँ पे three रख दीजिए f of three is equal to two raise to power three यहाँ पे two multiplied two multiplied two two जा four four two जा eight it means eight is equal to eight यहाँ से condition verify हो गई हमने two operation लिए देखिए my idea बिल्कुल easy concept है homomorphism क्या था दो group थे उसके ओपर दो binary operation अलग-अलग थे याद रखना एक binary operation को मैंने plus लिया एक को multiplication लिया ठीक है दो element लिए a, b किसी group के a, b दो element लिए one, two ठीक है अगर यह condition verify हो जाए तो वो homomorphism हो जाएगा अब यह condition मैं एक example की help से solve करता हूँ मैं a को तो one ले लेता हूँ b को क्या ले लेता हूँ two ले लेता हूँ और यह condition देखिए a की जगे one रखा मैंने o को भई अपने पात से ही मानना है कोई भी operation मैंने a को क्या माल लिया o को plus और o dash को क्या माल लिया multiplication अगर मैं जो है यहाँ पर a a की जगे one रख दू o की जगे plus रख दू यह operation है और b की जगे क्या रख दू two रख दू is equal to f of a अभी o dash operation क्या था multiplication था f of b इसकी value रखी देखिए जब group होगा तो आपको क्या given होगा function given होगा तो इस group के उपर जो g group था इसके उपर function apply करके g dash group के element आए यह g dash group के element आए देख सकते हो two two raise to power two four two जा eight हो गया और two plus one three और f of three f of three की value कितनी आगई eight eight is equal to eight it means यह homomorphism हो गया अब देखिए isomorphism क्या होता है isomorphism होता है students friends जिसमें one one हो one one हो it means group की जो मतलब image बनती है वो क्या हो one one हो on two हो और homomorphism हो भई homomorphism के लिए ते just अब देखिए आप यहां पर ध्यान से समझेगा isomorphism में क्या था वो one one होना चाहिए on two होना चाहिए और isomorphism होना चाहिए अब इसके लिए isomorphism तो आपको पता लग गया भई यह condition verify होनी चाहिए अब one one और on two और देख लिजिए क्या होता है one one on two होता है मैं यही ले लेता हूँ ठीक है मैं यहां से यहां से कुछ भी लो x की value माल लीजे मैंने one ली और यहां पे इसकी value यहां पे क्या मिल गई आपको two यहां पे क्या मिल गई आपको four इसकी जो यह है यह group g है इस पे एक function अपलाई किया और उसकी unique image मिली है किसके अंदर g dash के अंदर और two की भी एक unique image मिली है किसके अंदर g dash के अंदर तो इसको आप बोलोगे one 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 मतलब यहां से मैं कोई भी element लेता हूँ और उसकी एक unique image मेरे को g dash में मिल रही है for example अगर मैं इसको x माल लूँ क्या माल लूँ यहां पर मैं लिख सकता हूँ जब मैंने x की value one रखी ठीक है तो मेरे को क्या मिल गया यहां से f of two मिल गया ठीक है यहाँ पर इसकी value मैंने one रखी तो यहाँ पर क्या मिल गया मेरे को two मिल गया क्योंकि two raise to power one two ही होता है और इसको आप जर्नली कैसे लिख सकते हैं, आप रख लीजिए, कोई भी value रख लीजिए, यहाँ पे आप 3 रख लीजिए, 2 raise to power 3 क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा, 4 रख लीजिए, 5 रख लीजिए, कुछ भी रख लीजिए, अगर मैं यहाँ पे जर्नली इसको मैं x माल लू, इसको मैं y माल लू, is it right, तो यह क्या हो जाएगा, f of x is equal to f of y, अब x की जगा है, आप x रख दीजिए, this one 2 raise to power x, this one, अब यहाँ पे क्या रख दीजिए, y रख दीजिए, this one 2 raise to power y, अब आप समझेगा, जब बे सेम होते हैं, तो power क्या होती है, equal होती है, therefore x is equal to y, इसका मतल अब क्या हो गया, कि अगर मैंने इस function के, जो group g है, इसकी कोई भी function लगाया इसके उपर, और मेरे को कुछ ना कुछ unique element g' में मिल गया, तो यह क्या है, one 1 है, अब on to में देखिए, on to reverse होता है, reverse क्या होता है, अगर मैं g' का कोई ना कोई एक element लूँ, और उसकी image, pre image बोल सकत हैं, देखिए, इसकी image तो यहां बनती है, और इसकी pre image दुबारा से g में ही बनेगी, g' की कोई pre image मेरे को मिल जाए, मैं एक आपको छोटा सा example लेता हूँ, इसका फिर first example करेंगे न, अब मैं बताओंगा आपको कैसे करना है, जब भी आपको on to कोई भी function on to proof करना हो, तो उस का inverse होता है, for example, देखिए, मैं आपके एक छोटा example देता हूँ, अगर a की मैं multiply a inverse के साथ करूँ, तो मेरे को identity मिलेगा, is it right, यानि कि इसका उल्टा होता है ये, अब देखिए, जैसे ही, मैं एक छोटा example लेता हूँ, मैं x ले लेता हूँ, x square, अगर x square की मैं multiply कर दूँ, किस के साथ कर दूँ, इसके inverse के साथ कर दूँ, इसका inverse क्या होगा, x, ये inverse होगा, तो ये क्या हो जाएगा, x raised to power 2 minus 2, क्या हो जाएगा, x raised to power 0, it means 1 हो जाएगा, यानि कि 1 क्या होता है, identity होता है, इसका inverse, अब देखिए, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे 2 raised to power x है, ठीक है, कोई भ उसकी pre-image बनाए, it means 2 raised to power 1 by x ले लिजिए, जैसे, और इसको आप क्या ले लिजिए, क्या ले लिजिए यहां से आप इसको, यह है f of y, f of y एक element ले लिजिए, ठीक है, अब अगर मैं इसकी pre-image बनाना चाहूं, तो f of y, क्या है, 2 raised to power 1 by y ले लिजिए, ठीक है, अब इसके उपर function apply कर देते हैं, this one f of y is equal to, देखिए क्या होगा, 2 raised to power 1 by y into y, देखिए यह y, y से y cancel, this one 2, यानि कि f of y is equal to 2, यानि कि यहां से आपने क्या किया, कोई भी एक element लिया, और यहां से आपको क्या मिल गया, 2 मिल गया, यानि कि कोई भी एक element लिया यहां से, क्या element लिया था, 2 raised to power 1 by x ले लिजिए, 1 by y, y ले तो यहां पे क्या हो जाएगा, यह भी y हो जाएगा, x ले तो यहां भी x ले लि यह वाला function जब यह वाला function apply कि आपको two मिल गया यानि कि इसकी इसकी प्रीमेज यह मिल गई तो यह क्या हो गया on two हो गया अब देखिए one one मिल गया आपको on two मिल गया और दो function अलग-अलग है एक जी है और एक जी डैस है अब मैं दुबारा से फिर आपको revise कुराद देता हूं homomorphism होता क्या है homomorphism क्या होता है उसमें दो group होते हैं और दो अलग-अलग binary operation होते हैं अगर यह condition satisfy कर जाए यानि कि ए भी दो element ले ले किसी भी group के और वो मैंने पहले बताया था कि यह one or two यहाँ पे रखें और इस operation को इसको आप multiply ले लिजी जुरूरी नहीं है addition ही लेना है इसको आप addition ले लीजिए इसको आप multiplication ले लीजिए जब आप यह property करेंगे दोनों अगर equal आ जाएं तो वो क्या होता है homomorphism होता है अब isomorphism क्या होता है one one होता है यानि कि इसकी एक unique image इसमें मिलनी चाहिए one one और on two क्या होता है इससे कोई ना कोई एक element ले और अगर उसका इसका inverse exist कर जाए इसके अंदर first g के अंदर exist कर जाए तो वो क्या हो जाएगा आपका on two हो जाएगा और homomorphism हम आपको बता जुके हैं अब देखिए isomorphism अब automorphism की बात आती है जो main है जो आपका concept है बही automorphism होता है क्या है देखिए समझेगा automorphism isomorphism ही होता है one one होता है on two होता है और homomorphism होता है बट इसमें g से g dash के element आये थे ना अलग-अलग आये थे इसमें same होना चाहिए यानि कि g पे कोई भी function apply करूं वो g ही आ जाए तो वो क्या होगा आपका automorphism अब मैं बता देता हूँ automorphism proof करने से पहले आप किसी भी theorem में उसको पहले तो one one proof करेंगे फिर करेंगे क्या on two और फिर करेंगे homomorphism और ये condition आप वहाँ से satisfy करेंगे अब इसकी first theorem करते हैं अभी जो आपके notes हैं अब आप notes पे आ जाएए ये आपका जो basic था वो आगे मत पढ़िएगा आप जो first में आपको 57 page notes में दिये गए हैं वो मत पढ़िएगा आप ये समझके कि homomorphism क्या होता है उसके बाद isomorphism अब automorphism अब automorphism में जब भी मैं element उठा इस पर आ जाएंगे मिलते हैं next video में next theorem के साथ बने रहे हैं मेरे साथ मोहन सर्लैक्च जीरो वन फैंक यू